Hello everyone, welcome back to my channel let's learn English brilliant में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे डेली यूज इंग्लिश सेंटेंसेस यानी कि use of who. So please video को एंड तक देखना। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वहाँ किससे मिले थे? आप वहाँ किससे मिले थे? तो इंग्लिश में आप सिंपल तरीके से बोलेंगे who did you meet there, who did you meet there, यानी कि आप वहाँ किससे मिले थे। क्या आप जानते हैं कि वह कौन है? क्या आप जानते हैं कि वह कौन है? सिंपल तरीके से आप बोलेंगे do you know who she is, do you know who she is. तो बढ़ते हैं आगे, अगला सेंटेंस जानते हैं कि अगर आपको बोलना हो कि आप किससे बात करना चाहते हैं, आप किससे बात करना चाहते हैं, तो आप इंग्लिश में सिंपल तरीके से बोलेंगे who do you want to talk to, who do you want to talk to, यानी कि आप किससे बात करना चाहते हैं। पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? पुस्तक यानी कि किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? इंग्लिश में आप सिंपल तरीके से बोलेंगे who was the book written by, who was the book written by, यानी कि पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी। अगर आपको बोलना हो कि आपका पसंदीदा टीवी स्टार कौन है, आपका पसंदीदा टीवी स्टार कौन है, तो इंग्लिश में आप बोलेंगे who is your favourite TV star, who is your favourite TV star, यानी कि आपका पसंदीदा टीवी स्टार कौन है। अगर आपको बोलना हो कि मुझे नहीं पता कि केक किसने बनाया, तो इंग्लिश में आप बोलेंगे सिंपल तरीके से I don't know who made the cake, I don't know who made the cake, यानी कि मुझे नहीं पता कि केक किसने बनाया। अगर आप बोलना चाहते कि आपको क्या लगता है मैं कौन हूँ, आपको क्या लगता है कि मैं कौन हूँ, तो इंग्लिश में आप बोलेंगे who do you think I am, who do you think I am, यानी कि आपको क्या लगता है मैं कौन हूँ। यह चित्र किसने बनाया है, यह चित्र किसने बनाया, इंग्लिश में आप बोलेंगे सिंपल तरीके से who painted this picture, who painted this picture, यानी कि यह चित्र किसने बनाया। सो आइए बढ़ते हैं आगे, अगला सेंटेंस देखते हैं। पार्टी में और कौन आया? अगर आपको पूछना हो कि पार्टी में और कौन आया, तो इंग्लिश में आप बोलेंगे who else came to the party, who else came to the party, यानी कि पार्टी में और कौन आया। गिटार कौन बजा रहा है, गिटार कौन बजा रहा है, इंग्लिश में आप बोलेंगे who is playing the guitar, who is playing the guitar, यानी कि गिटार कौन बजा रहा है। आप किससे बात करना चाहते हैं? अगर आपको पूछना हो कि आप किससे बात करना चाहते हैं, तो इंग्लिश में आप सिंपल तरीके से बोलेंगे who is it that you want to talk to, who is it that you want to talk to. So बढ़ते हैं आगे, अगला वाक्य हमारा। अगर आपको पूछना हो कि अगर आप पूछना चाहते हैं कि आज का पेपर कहाँ है, आज का पेपर कहाँ है, इंग्लिश में आप बोलेंगे where is today's paper, where is today's paper, यानी कि आज का पेपर कहाँ है।
आप कहाँ रहने की योजना बना रहे हैं? आप कहाँ रहने की योजना बना रहे हैं? तो इंग्लिश में आप बोलेंगे सिंपल तरीके से where are you planning to stay, where are you planning to stay, यानी कि रुकने की कहाँ योजना बना रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि वह कहाँ गया था? क्या आप जानते हैं कि वह कहाँ गया था? अगर आपको पूछना हो तो इंग्लिश में आप बोलेंगे do you know where he went, do you know where he went. So बढ़ते हैं आगे, अगला सेंटेंस है हमारा। सपोज अगर आपको पूछना हो कि आप कहाँ गए थे, आप कहाँ गए थे, तो इंग्लिश में आप बोलेंगे where did you go, where did you go, यानी कि आप कहाँ गए थे। सो, आइए अगला सेंटेंस है हमारा, हम कहाँ मिलेंगे। अगर आपको बोलना हो कि हम कहाँ मिलेंगे, इंग्लिश में आप बोलेंगे where will we meet, where will we meet. तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी? I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा एंड आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो आज की वीडियो में पेंट करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।